नमस्कार दोस्तों, मैं राजेंद्र तिवारी आप सभी लोगों का मेरे चैनल jyotish mantraa में हार्दिक स्वागत करता हूं। सबसे पहले तो टेंथ में पास हुए सभी स्टूडेंट को कंग्रेचुलेशन, जितने बच्चे भी पास हुए हैं सभी को कंग्रेचुलेशन। आज हम इस वीडियो में टेंथ क्लास के रिजल्ट का एनालिसिस करेंगे, यानी कि रिजल्ट किस टाइप का रहा, कैसा रहा रिजल्ट, कितने बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था, उसमें से कितने पास हुए, कितने उसमें लड़कियां थी, कितने लड़के थे, उन लोग का क्या परसेंटेज रहा, इन सभी की चर्चा हम इसमें करेंगे। और साथ हम ये भी जानेंगे कि अगर आपके मार्क्स कम आए हैं तो आप उसको कैसे बढ़वा सकते हो। मतलब आपको लगता है कि आपने बहुत अच्छा पेपर किया था लेकिन फिर भी मार्क्स नहीं आए हैं, तो आप अपने मार्क्स का वेरिफिकेशन करवा सकते हो, यानी कि आप रीटोटलिंग करवा सकते हो अपने मार्क्स की। अगर आपको ये भी, इससे भी काम नहीं चलता है तो आप अपनी जो answer sheet है, जो आपने पेपर दे के आए थे, उसकी फ़ोटो कॉपी आप मंगवा सकते हो और देख सकते हो कि आपका कौन सा क्वेश्चन सही था फिर भी मार्क्स नहीं मिले या कौन सा गलत था, ये जान सकते हो। इससे भी काम आपका नहीं चलता और आपको लगता नहीं मैंने बिल्कुल करेक्ट किया था फिर भी आपको मार्क्स नहीं मिले हैं, तो आप अपनी answer sheet को पुनः यानी दोबारा चेक करवा सकते हो, री एवैल्यूएशन करवा सकते हो। अब इन सभी चीज़ों की क्या डेट है, क्या इसकी फ़ीस है, इन सभी की जानकारी मैं अपनी इस वीडियो में दूंगा। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको सारी डिटेल अच्छे से पता चल सके। तो 2019 में यानी कि इस साल जो टोटल स्ट्रेंथ थी, यानी टोटल जो बच्चे थे वो थे अठारह लाख सत्ताईस हज़ार चार सौ बहत्तर बच्चों ने इस साल एग्ज़ाम दिया था और उनमें से सोलह लाख चार हज़ार चार सौ अट्ठाईस बच्चे पास हुए। मतलब देखा जाए तो इस साल जो रिज़ल्ट रहा वो 91.1% रिजल्ट रहा। वहीं अगर हम 2018 की बात करते हैं तो 2018 में कुल मिला के सोलह लाख अड़तीस हज़ार चार सौ अट्ठाईस बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था, जिसमें से चौदह लाख आठ हज़ार पाँच सौ चौरानवे बच्चे पास हुए थे। यानी लास्ट ईयर का अगर पास परसेंटेज देखा जाए तो 88.07% था, यानी लास्ट ईयर कितना था 88.07 और इस साल कितना है 91.1%। यानी कि इस साल जो बच्चे हैं वो ज़्यादा पास हुए हैं क्योंकि उन्होंने ज़्यादा मेहनत की होगी, ज़्यादा पढ़ाई की होगी, तो इस साल उनका रिजल्ट जो है वो ज़्यादा अच्छा आया है। 2019 की बात करें तो 2019 में ten lakh seven thousand five hundred seventy nine boys जो थे वो पास हुए हैं और उनका जो पास परसेंटेज है वो है 90.14%। यानी कि इस साल जो लड़के लोग पास हुए हैं वो 90.14% लड़के पास हुए हैं। अब 2018 की बात करें तो 2018 में nine lakh sixty seven thousand three hundred twenty five boys pass हुए थे और उनका जो पास परसेंटेज था वो 85.32% था। यानी पिछले साल कितना था eighty, eighty five point three two percent, जबकि इस साल कितना है 90.14%। इसका मतलब इस साल इंक्रीज़ हुआ इनके परसेंटेज का, यानी कि ज़्यादा लड़के पास हुए हैं। कितने ज़्यादा पास हुए हैं? Four point four two percent बच्चे ज़्यादा पास हुए। इस साल जो पासिंग मार्जिन है, मतलब लास्ट ईयर से इस साल को देखा जाए तो 4.42 परसेंट इंक्रीज़ हुआ है लड़कों का रिजल्ट, मतलब लड़के लोग अब पढ़ने लगे हैं, ये मतलब हुआ इसका। वही अगर हम गर्ल्स की बात करें तो इस साल seven lakh sixty five thousand eight hundred ninety three girls जो हैं वो पास हुई हैं और उनका जो पासिंग परसेंटेज है वो ninety two point four five percent है। जबकि लास्ट ईयर की बात करें तो last year six lakh seventy one thousand one hundred three girls pass हुई थी और उनका जो लास्ट ईयर परसेंटेज था वो eighty eight point six seven percent था, यानी उनका परसेंटेज भी बड़ा है। कितना बड़ा है उनका percentage? Three point seven eight percent, three point seven percent increase हुआ उनके परसेंटेज का। लेकिन अगर लड़की और लड़के का कंपैरिजन किया जाए तो लड़के का जो इंक्रीज परसेंटेज है वो four point four two percent है, जबकि गर्ल्स का जो इंक्रीज परसेंट है वो three point seven eight percent है। मतलब लड़कियां इस साल कम पास हुई है अगर एवरेज निकाला जाए तो लड़कों की तुलना में। लास्ट ईयर जो था वो उनका इंक्रीमेंट इंक्रीज परसेंट ज़्यादा था और इस साल इंक्रीज परसेंट उनका कम हुआ है, मतलब लड़के लोग भी इस इस साल इस साल से पढ़ने लगे हैं। इस साल लड़कियां लड़कों से 2.31% ज़्यादा पास हुई है, लड़कियां लड़कों से 2.31% ज़्यादा पास हुई है। लेकिन पिछले साल जो गैप था, यानी जो परसेंटेज का गैप था लड़के और लड़कियों में, वो 3.35% था। मतलब लड़ पिछले साल गैप ज़्यादा था, इस साल गैप कम हुआ है, मतलब धीरे धीरे ये गैप कम होता जा रहा है। मतलब इस, इससे ये पता चलता है कि अब लड़के भी पढ़ने लगे हैं। एक बात जानकर आपको बहुत आश्चर्य होगा, अक्सर आपने सुना होगा कि टॉप कोई एक बंदा करता है या खूब से खूब दो ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो पूरे इंडिया में टॉप करते हैं, लेकिन इस साल हैरत की बात है कि 13 स्टूडेंट ने टॉप किया है। यानी 13 बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने 499 मार्क्स लेके आए हैं आउट ऑफ 500। 499 मार्क्स, 13 बच्चे ऐसे हैं। 24 स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने 498 मार्क्स लेके आए हैं आउट ऑफ 500 और 58 स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने 497 मार्क्स लेके आए हैं आउट आउट ऑफ 500। यानी फर्स्ट रैंक में 13 स्टूडेंट, सेकंड रैंक में 24 स्टूडेंट और थर्ड रैंक में 58 स्टूडेंट पास हुए हैं। चलिए अब हम बात कर लेते हैं उन डेट्स की जिस डेट पे आप अप्लाई कर सकते हो। तो अगर आप Mark verification करवाना चाहते हैं, मतलब रीटोटलिंग करवा करवाना चाहते हैं अपने कॉपीज़ की, अपने answer sheet की, तो उसके लिए जो डेट है वो है सेवन मई से 11 मई के बीच। सेवन्थ मई को पोर्टल ओपन होगा, यानी कि साइट ओपन होगी और 11 मई की शाम पाँच बजे वो क्लोज हो जाएगी। इसके बीच में आपको अप्लाई करना है रीटोटलिंग के लिए या Mark verification के लिए, और इसमें फाइव हंड्रेड रुपये पर सब्जेक्ट चार्ज किया जाएगा आपको, यानी कि आपको 500 पर सब्जेक्ट आपको पे करना पड़ेगा। ठीक है, दूसरा, अगर आप चाहते हैं आपके answer sheet की फ़ोटोकॉपी आपको मिले तो इसके लिए जो डेट होगी वो होगी ट्वेंटी सेकेंड मई से ट्वेंटी थर्ड मई, यानी कि ट्वेंटी सेकेंड मई को आ, साइट ओपन होगी और ट्वेंटी थर्ड मई की शाम पाँच बजे साइट क्लोज हो जाएगी। इसके बीच में आपको अप्लाई करना है और इसमें भी फाइव हंड्रेड पर सब्जेक्ट के हिसाब से आपको चार्ज किया जाएगा, जो कि आपको बोर्ड को देना है। तीसरा रहेगा री एवोल्यूशन, मतलब अगर आप चाहते हैं कि आपकी कॉपी दोबारा चेक हो तो इसके लिए जो डेट रहेगी वो रहेगी ट्वेंटी सिक्स मई से ट्वेंटी सेवन मई, यानी ट्वेंटी सिक्स मई को साइट ओपन होगा और ट्वेंटी सेवन मई की शाम पाँच बजे तक वो क्लोज हो जाएगा। इस बीच में आप अपने आप को अप्लाई कर सकते हो और इसके लिए आपको हंड्रेड रुपये पर क्वेश्चन चार्ज किए जाएंगे, यानी हर क्वेश्चन के आपको हंड्रेड रुपये पे करना पड़ेगा। सपोज़ करिए आप पूरी कॉपी चेक करवाना चाहते हैं और वो मैथ की कॉपी है, तो मैथ में आपको मालूम है थर्टी क्वेश्चन आए थे, तो थर्टी क्वेश्चन का हर क्वेश्चन का हंड्रेड रुपये अगर लगाते हैं तो थ्री थाउजेंड रुपये आपको पे करना पड़ेगा अगर आपको री एवोल्यूशन आपकी कॉपी की करवाना है तो। तो कैसा लगा आपको वीडियो और इसमें दी गई जानकारी? अगर इसमें किसी प्रकार का आपको कन्फ्यूजन है तो प्लीज़ आप कमेंट्स के थ्रू मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपके कन्फ्यूजन को दूर करने का पूरा प्रयास करूंगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ, तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।